Hi guys, good morning. कैसे हैं आप सब? Welcome back to my channel. तो यहाँ पे सबसे पहले आज मेरी दिन की शुरुआत होती है दरवाज़ा खोलने से। तो उठने के बाद मैं सबसे पहले दरवाज़ा खोलती हूँ। हालांकि आज मैंने नहा लिया है, नहाने के बाद से मैं अपना ब्लॉग शुरू कर रही हूँ। तो उसके बाद अभी मैं किचन में आ चुकी हूँ। आज के ब्लॉग में मेरी मॉर्निंग रूटीन आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मॉर्निंग टू ब्रेकफास्ट जो भी मेरा रूटीन होता है, मैं किस तरीके से अपने काम को निपटाती हूँ, फटाफट से करती हूँ, बच्चे संभालती हूँ, घर संभालती हूँ। तो सबसे पहले आ चुकी हूँ किचन में और मैं करने जा रही हूँ अभी किचन की क्लीनिंग। और रात के टाइम तो किचन की क्लीनिंग करते ही हैं, लेकिन मॉर्निंग टाइम में मैं ब्रेकफास्ट बनाई थी, तो ब्रेकफास्ट के टाइम में बहुत सारा गंदगी जो है ना वो किचन में फैल जाती है। ये सभी लोगों के साथ होता है, कितना भी केयरफुली आप खाना बनाओगे लेकिन किचन गंदा होना ही होना है, क्योंकि आप किचन में रोटी बनाओगे, सब्जी बनाओगे, सब्जी कट करोगे, कितना भी उसका छिलका उठा के डस्टबिन में डालोगे, लेकिन थोड़ा बहुत तो फैलता है या फिर उसकी मिट्टियाँ वगैरह कुछ गिर जाए, फिर उन सब चीज़ों को साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो मेरा तो गैस स्टोव भी हालांकि बहुत ही ज़्यादा गंदा था, तो मैं इसको स्क्रबिंग करी सबसे पहले। डिश बार लगा के, जो बर्तन धोने वाला डिश डिश बार होता है ना, उसको ही उसी स्क्रबर से मैं लगा के थोड़ा सा लगा देती हूँ। उसके बाद जितना ऑयलीपन होता है ना सब कुछ निकल जाता है और इस तरीके से गैस वगैरह सब कुछ बहुत अच्छे से साफ़ होता है। उसके बाद मुझे साफ़ करना है काउंटर टॉप, तो उसको भी एक दो बार मैं पोंछ लेती हूँ। और यहाँ पे दो मैं अपना पानी का जो बोतल है उसको वॉश करके रखी हूँ, क्योंकि गर्मियाँ लगभग अब ख़त्म भी हो चुकी है और अब गर्म पानी वाला बोतल निकल गया है, ठंडे पानी वाला बोतल जो है अब उसको वॉश करके रख दूँगी। ऐसी जगह रखूँगी कभी ज़रूरत पड़े तो निकल भी जाए, क्योंकि बाहर कभी जाना होता है तो हर जगह हम गर्म पानी तो लेके जा नहीं सकते हैं। और ये वाला स्टील का बोतल है तो इसमें गुनगुना पानी भी रखेंगे तो काफ़ी देर तक रह जाता है। उसके बाद यहाँ मैं अभी जो भी चीज़ें मुझे डस्टबिन में डालनी है वो सब मैं डस्टबिन में डाल रही हूँ। पॉलीथीन वगैरह इकट्ठा कर रही हूँ। आलू प्याज वगैरह है, ये कल रात में सब्जियाँ भी लेके आए हुए हैं तो वो सभी मैंने इन्होंने रख दिया था, बाकी आलू प्याज वगैरह यहाँ पे रखा हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे जो भी चीज़ें अरेंज करनी थी तो मैं कर रही हूँ। और मैं घर से भी अभी आ चुकी हूँ, मैं अपने ससुराल गई थी तो शॉर्ट वीडियो मैंने आपके साथ शेयर किया था, I think आप लोगों ने देखा होगा। तो इसमें ही सुबह कभी स्पर्श सोया हुआ था, वो उठा नहीं है, तो मैं उसको कई बार आवाज़ दी कि स्पर्श उठ जाओ उठ जाओ, क्योंकि सुबह तो हो ही गई है। ये ऑफिस जा चुके हैं और मैं अपने काम में लगी हुई हूँ। ये डेली का काम रहता है हाउसवाइफ का, हर एक घर में ये सारी चीज़ें होती हैं। यहाँ पे फॉइल पेपर जो था ना वो ख़त्म हो गया था, तो उसका डब्बा जो था उसको मैंने फेंक दिया। और झाड़ू वगैरह भी लगाऊंगी थोड़ी देर बाद। बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे भी करनी है, बर्तन वगैरह भी वॉश हुए नहीं है तो ये सब भी वॉश करना है। सिंक पूरा फुल हो गया है तो अभी थोड़ी देर बाद इसको वॉश करूँगी, साथ में क्लीनिंग डस्टिंग भी करते जाऊँगी। और ये सिंघाड़ा भी ये लेके आए हुए तो इसको मैं ना धूप में रख दूँगी। पता है सिंघाड़ा अगर आप कभी भी लेके आते हो ना, धूप में रख दोगे ना तो वो सही रहता है, नहीं तो ये मॉइस्चर की वजह से ना सारा सिंघाड़ा जो है वो ख़राब हो जाता है। अगर आप धूप में रख देते हो तो कल भी बनाऊंगी या फिर परसों भी बनाऊंगी तो ये ख़राब नहीं होगा और ये ड्राई ड्राई हो जाता है और टेस्टी भी सब्जी बनती है। आप लोग ने ये चीज़ करके दे देखना, अगर आप सिंघाड़ा लेके आते हो एक दिन धूप में रख दो, उसके बाद उसकी सब्जी बनाओ, बहुत टेस्टी बनती है।
उसके बाद मैं आ चुकी हूँ अपने लिविंग एरिया में। यहाँ पे ये ऑफिस गए हुए थे तो उसके बाद ये पूरा अपने कपड़े वगैरह सब सोफ़ा पे रख दिए थे, तो उसको मैं फोल्ड कर रही हूँ। इनका टी शर्ट है, लोअर है और अब तो सर्दियाँ भी थोड़ी बहुत शुरू हो गई है तो एक टी शर्ट अंदर भी डालते हैं, तो उसको भी मैंने फोल्ड कर दिया। और मैं भी आज जो पहनी हूँ ना, ये उलन टॉप है और नीचे मैं प्लाजो पहनी हूँ। वैसे मुझे कुछ मोटा पहनना चाहिए था, मैंने नहीं पहना, इसलिए मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई है अभी। तो यहाँ पे सोफ़ा कवर वगैरह मैं कर ले रही हूँ अभी ठीक। और एक हमारा जो सोफ़ा है ना, ये ख़राब हो गया है, मतलब ख़राब होने का मतलब अंदर की तरफ उसका स्प्रिंग जो है ना लगता है दब गया है, तो इसको ठीक करवाना पड़ेगा। लेकिन सोफ़ा कवर डालने के बाद ना वो समझ में उतना नहीं आता है, तो मैं बोली कि चलो ठीक है, ठीक होता रहेगा। बाकी देखिए सोफ़ा एकदम चकाचक हो गया है, एकदम क्लीन हो गया। और जैसे जैसे चीज़ें ना अरेंज करते जाओ आपको देखने में भी अच्छा लगता है, जब देखने में अच्छा लगेगा तो आपको घर भी आपका सुंदर लगेगा। तो उसके बाद यहाँ का जो मैं टेबल है इसको मैं साफ़ कर ले रही हूँ। मैं अपना क्लीनर लेके आई हूँ जिसे स्प्रे करते करते साथ ही साथ सब कुछ मैं यहाँ पे साफ़ करते जा रही हूँ। जो चीज़ें मुझे हटानी है तो मैं हटाऊँगी। बाकी हम घर से आए हैं ना तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फैली हुई थी, जैसे कि छोटे छोटे बोतल है टेबल वगैरह पे रखे हुए हैं, तो वो सब चीज़ें रखी हुई है। धीरे धीरे करके वो सारे अपने जगह पे चले जाएंगे, क्योंकि दो तीन दिन तक संभालने में ही घर को लगता है। तो यहाँ पे ना स्पर्श के कलर्स वगैरह थे तो उसको मैं रख दी। बाकी स्टॉल है मेरे, इनकी टी शर्ट वगैरह थे तो उसको मैं कर साइड में रख दी हूँ। एक ही बार मशीन चलाने के बाद ना उसको वॉश करूँगी। और ये टेबल बहुत ज़्यादा गंदा दिख रहा था क्योंकि आने के बाद भी मैंने पोछा नहीं था। और ये एप्पल यहीं पे रखा हुआ है क्योंकि इसकी मुझे लिए ना इसके लिए बास्केट नहीं मिल पाया है, तो अभी रखा हुआ है। जब मुझे टाइम मिलेगा तब मैं यहाँ से इसको हटाऊँगी। साथ ही साथ नीचे टेबल के नीचे का भी एरिया मैं साफ़ कर ले रही हूँ क्योंकि इस पर मुझे बहुत सारा डस्ट दिख रहा था तो अच्छा नहीं लग रहा था। तो बस ये सारा कुछ हो चुका है अभी क्लीन। उसके बाद यहाँ पे ना शूज़ वगैरह कल ही मैंने वॉश कर दिया था। और ये थैला जो जिसमें ये सब्ज़ी लेके आते हैं तो ये भी थोड़ा सा मुझे लगा कि इसमें गंदगी है और इसको धूप में रखना ज़रूरी है क्योंकि सब्जियाँ जब आती है तो मॉइस्चर पकड़ लेता है। तो उस थैले को मैंने धूप में रख दिया है, सूख जाएगा फिर उसको फोल्ड करके रख दूँगी। साथ ही साथ ये शूज़ लेके गई हूँ ना, ये सब हम घर से जब आए हैं तो पहन के आए थे, तो ये सारे शूज़ को मैं वॉश करके और एक कल सूखा नहीं था तो यहीं पे मैंने रख दिया था, फिर आज धूप में इसको रख दे रही हूँ। कल अच्छी खासी धूप नहीं निकली थी तो बस या आ, वो आज शाम तक सूख जाएगा, नहीं सूखेगा तो कल मैं रख दूँगी क्योंकि हमारे छत से ही हमारा जो घर है ना उसके आगे ही छत है, तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है कोई भी चीज़ सुखाने में या फिर बाहर धूप में बैठने में, गर्मी में बाहर निकलने में। लेकिन छत पे जाना होता है थोड़ी बहुत तो प्रॉब्लम होती ही। तो यहाँ पे मैं बेडरूम में आई तो स्पर्श यहाँ पे सो के उठ गया है, देख सकते हैं, और अभी भी सोफ़ा पे आके सो गया है। तो उसको ठंड लग रही थी तो मैंने एक चादर उसके ऊपर डाल दी। और ये देखिए भगवान जी की चुन्नी वगैरह आज मैंने वॉश कर दी थी, तो इसको मैं अभी धूप में ले जाके डाल दी हूँ। उसके बाद आ चुकी हूँ मैं किचन में खाना बनाने के लिए। खाना बनाने का मतलब मुझे ब्रेकफास्ट बनाना है, तो बर्तन वगैरह भी बीच में मैंने धो लिया था सारा, ये सूट नहीं करी तो बर्तन को भी मैं अभी अरेंज कर दे रही हूँ। जो भी चीज़ें हैं ये गैस का स्टैंड था तो इसको मैंने लगा दिया है, सारे स्पून्स वगैरह लगा दी हूँ, साथ में थालियाँ लगा दे रही हूँ। जो बड़ी थालियाँ होती है जो स्टैंड में नहीं आती है उसको मैं नीचे बास्केट पे रखती हूँ और जो स्टैंड में आ जाती है छोटी छोटी जो प्लेट्स बोलते हैं वो सब मैं स्टैंड में लगा देती हूँ। तो बस यहाँ पे सारी चीज़ें जो है साफ़ सुथरी हो गई है और अब मेरा टाइम आ जाता है ना रोटी बनाने का, क्योंकि मॉर्निंग टाइम में तो सब्ज़ी बनाई हुई थी, रोटी बनाना है और मुझे भी भूख लग गई, स्पर्श को भी भूख लग गई, उसको मैंने ब्रेकफास्ट करा, उसको मैंने ब्रश करा दिया, सॉरी ब्रेकफास्ट अब मुझे कराना है क्योंकि वो बोल रहा था कि बाबा रोटी सब्ज़ी खाऊँगा। तो मेरे पास ना रात का छोला भी बचा हुआ है, छोले बनाई थी रात में तो वो भी है और सुबह में एक सब्ज़ी बनाई थी तो वो भी है। बस मुझे बनानी थी रोटी, आटा तो मैंने सुबह ही गूँथ लिया था, जब ये ऑफिस जा रहे थे तो इनको ब्रेकफास्ट भी बनाना होता है, बना के देना होता है और साथ में लंच भी देना होता है, तो इसीलिए दोनों साथ साथ मैंने कर करके दे देती हूँ। और ये बोतल अभी तक सूखा नहीं है, जब सूख जाएगा ना तो फिर उसको बंद करके एक बोतल रख दूँगी, एक बाकी ऊपर ही रखूँगी। तो रोटी फटाफट से काउंट करके ही बना लेती हूँ। आटा तो उतना ही है जितना हमें हमें खाना है, क्योंकि उससे ज़्यादा मैं गूँथती नहीं हूँ। ऐसा रहता है कि चलो ठीक है, जितना हमें खाना है उतना ही नाप के ही मैं सुबह के टाइम आटा गूँथती हूँ, उनका लंच और ब्रेकफास्ट और हमारा ब्रेकफास्ट। लंच के लिए मैं नहीं गूँथती हूँ। अगर मेरी तबीयत वगैरह ख़राब होती है ना तो फिर मैं गूँथ देती हूँ ताकि चावल नहीं खाना होता है, क्योंकि लंच में अक्सर हम चावल ही खाते हैं। तो बस यहाँ पे ब्रेकफास्ट तैयार हो चुका है और सब्ज़ी निकाल ले रही हूँ, बेसन की सब्ज़ी है और साथ में छोले भी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये एक मेरा प्लेट हो गया, एक स्पर्श का प्लेट हो गया। तो ये मैं लेके जा रही हूँ, स्पर्श को दे दे रही हूँ। तो गाइज़ अगर आपको मेरे ब्लॉग अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप लोग लाइक करना, सब्सक्राइब करना। तो ये था आज का मेरा मॉर्निंग रूटीन, कैसा लगा आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना। तो जा रही हूँ वीडियो के साथ, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।